मेरे प्यारे भूतपूर्व सैनिकों वन रैंक वन पेंशन और आप सभी का डिसेबिलिटी पेंशन के ऊपर और पेंशन में बढ़ोतरी 10 से 15 परसेंट की लेटेस्ट न्यूज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। सबसे पहले सभी भूतपूर्व सैनिकों से आग्रह करेंगे, चैनल पर पहली बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, साथ ही साथ शेयर करना ना भूले, क्योंकि आज है दिनांक 21 सितंबर दो चौबीस सितंबर दो हज़ार तेईस और आज के दिन हम ढेर सारी सैनिक खबरें लेके आए हैं चौबीस सितंबर की। तो आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे डिसेबिलिटी पेंशन का पूरा हमारे पास खाका निकल के आ गया है। Category O R J and officers का with effect from two six और 19 के लिए यहाँ पे पूरा दिया हुआ है increase twenty two to one point five percent to six three point eight percent one one seven point five percent. यहाँ पे इस तरह war injury disability, war injury invalid out pension में भी सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, ए टू जेड सब कुछ आप देख सकते हैं इस वीडियो। साथ ही एक हमारे मेजर पवन कुमार जी हैं जो शौर्य चक्र हैं और यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि नीड टू बी इन्वेस्टिगेशन और यहाँ पे जो ये इन्वेस्टिगेशन नीड है, if any officer lady found guilty, मतलब अगर वो जो आपको पता है जस्टिस फॉर अमित का जो हैशटैग देख रहे हैं आप यहाँ पे अमित के लिए जस्टिस, और इन्होंने लिखा कि कोई भी ऐसा तो उसको जो भी दोषी पाया जाए उसको जरूर से जरूर पनिशमेंट मिलना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 65 ईयर्स, 70 ईयर्स, 75 ईयर और 80 ईयर्स, जैसे कि पेंशन की बढ़ोतरी कैसे होती है, तो आप यहाँ पे पूरा दिया हुआ है कि पाँच परसेंट की पेंशन बढ़ती है जब आपका एज 65 होता है, और फिर 70 परसेंट की 75 ईयर्स जब आपका 70 वर्ष होता है तो 10 परसेंट का एज मतलब पेंशन बढ़ती है, और जब 75 ईयर होता है तो 15 परसेंट का एज बढ़ता है, और जब 80 ईयर्स होता है तो ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट आपकी पेंशन, बेसिक पेंशन बढ़ती है। तो ये बढ़ोतरी थी जो कि मैंने आपको शो कर दिया। चलिए आगे जानते हैं कि जो भी हमारे पेंशन धारक व पेंशन भोगी भूतपूर्व सैनिक जो OROP के लाभार्थी हैं उनको क्या यहाँ पे न्यूज़ निकल के आई है। तो सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारी न्यूज़ निकल के आई है। आप जैसे कि पता होगा कि voice of ex serviceman society और तकरीबन हमारी जो भी सैनिक कमेटी है वो लगातार अपने मुद्दे पर अड़ी हुई है और अभी तक हमारे कोई भी निष्कर्ष आउटकम नहीं आया है। आउटकम का वेट अभी भी करना होगा। फिलहाल मैं आप सभी को एक चीज़ बता देता हूँ कि वन रैंक वन पेंशन की जो विसंगतियां हैं वो भी दूर नहीं हुई है, और हमारे पेंशन धारक चाहते हैं कि 2024 में चुनाव भी है, 2024 में OROP 3 भी है जुलाई से, तो सही ARREAR मिले, जिसके लिए अभी तक उनका जो एक मुद्दा है इस पर बात चल रही है। आगे जो भी होगा अपडेट मैं आपको देते रहूंगा चैनल के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब कर।